अब जो हमारा next topic है वो है respiratory stimulants जो आपका unit first का topic है 6th semester pharmacology 3rd तो जो हमारा respiratory stimulants है उसको एक नाम से और जानते हैं उसको बोलते हैं एनलेप्टिक्स ठीक है एनलेप्टिक्स जो respiratory stimulants also known as एनलेप्टिक्स तो तो थोड़ा सहम देख लेते हैं की definitions क्या respiratory stimulants की these are drugs which stimulate respiration ठीक है क्या करेंगे जो आपका respiration है जो सांस लेने की प्रकृति है एक process है उसको बढ़ा देता है इस्टुमलेट respiration and mostly used in coma and respiratory tract infections को मतलब होता है जब जब कोई person unconscious में चला जाता है या फिर respiratory जो आपकी tract infections है लाइक आपका अस्तमा है या फिर COPD है ब्रोंकाइटिस है तो उसकेस में भी हम respiratory as a respiratory instruments का यूज करते हैं ठीक है अब थोड़ा साम देख लेते हैं कि इसके examples के हैं अगर हम थोड़ा सा और देख लिए इसके बारे में तो इसमें लिखा हुआ है the margin of safety is narrow ठीक है the margin of safety is narrow of all the respiratory stimulants इसका मतलब है कि जो आपके respiratory stimulants है safety narrow का मतलब है कि उनकी जो toxicity है वो ज्यादा है और जो safety है वो कम है इसलिए उसको बोला गया safety is narrow अगे समझ में and the therapeutic role is very limited as a clinically अगर हम बात करें तो आपके respiratory instrument है बहुत ही कम यूज होते हैं as a respiratory instrument बहुत कम यूज होते हैं clear अब देखो हम देखते हैं examples क्या क्या है respiratory stimulants के सबसे जो most common drug है आपकी हो है दोक्सा प्रोम ठीक है दोक्सा प्रोम जो आपकी respiratory stimulant है well known respiratory stimulant है इसके लाव आपका caffeine भी बहुत अच्छा काम करती है theophylline and baspirone ठीक है दोक्सा प्रोम है theophylline and baspirone and caffeine these are act as a respiratory stimulant also known as analeptics ठीक है अब तोड़ा साम देखते हैं डोक्सा प्रोम एक्चुली आपने कैफीन के बारे में पढ़ा होगा theophylline के बारे में पढ़ा होगा बैस्पिरोन के बारे में पढ़ा होगा बट जो आपकी डोक्सा प्रोम है बहुत ही well known respiratory stimulants है तो थोड़ा से peripheral carotid chemoreceptors जो आपकी chemoreceptors हैं carotid chemoreceptors हैं उनके थुरू मेडला में respiration बढ़ाता है activate करता है उसको जिससे आपका respiration rate जो है वह improve हो जाता है अगर हम बात करें जो आपकी डोक्सा प्रोम हैं की प्लाज्मा को मेंटेन कर लेती है अगर हम बात करें इसके यूजिस की कि हमारे रिस्पारेटरी में कब देना चाहिए किस केस में देना चाहिए पोस्ट अनेस्थीसिया अनेस्थीसिया की बात की जो इस्टेस है उसमें अगर रिस्पारेटरी की दिक्कत आ रही है रिस्पारेशन में प्रोब्लम आ रही है आपको लग रहा है कि फ्यूचर में कुछ प्रोब्लम आ सकती है तब आप आप आजे रिस्पारेटरी इस्टुमेंट्स का यूज कर सकते हो इसके लाबा रिस्पारेटरी प्रोब्लम मैंने आपको बताया in Kapka कॉमा उसकता है या इंकांसेस की प्रॉब्लम आ रहे ये प्र rods 215 गॉटी से वह क्रेंटी फैलियर ऑफ केसे में भी आप डिर सकते हो वकोम आपको पता दिया थी फीलिंग ऑफ कांसेस्टों स॥ तो इस्टेरेस हैं आपकी मेडिकल इल्लेस हैं जिसमें आप इस्पाइटी स्टिम्रेंस का यूज कर सकते हो बट मैंने आपको बताया कि दीज ड्रग है लिमिटेट थेरपीटिक एक्षन ठीक है तो बहुत ज्यादा यूज नहीं होती है बट आपके स्लेवस में तो आप थो बोडी का नॉर्मल टमप्रेचर से और ज्यादा बढ़ जाना इसको बोलते है फीवर फ्लसिंग मतलब होता है आपके बोडी में रेटनेस आ जाए ड्यू टू एक्सेशिव रिलीज ऑप हिस्टेमिन इस इस कॉल फ्लसिंग मतलब आपके पसीन आपके बोडी में पसीना एक कमें सक्षंग थैंक यू